हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल, आज हम बिना तेल के एक ऐसा नास्ता बना कर तयार करेंगे, जो हेल्थ के लिए अच्छा होता है, और ये जल्दी ही बन कर तयार हो जाता है, इसके लिए कुछ बेसिक सामान लेंगे, जैसे कुछ सबजिया, कुछ बेसिक मसाली, और एक कप हम चावल का आटा लेंगे, चावल के आटे से बनाएंगे, बिट रूट, गोबी, प्याज, करीपत्ता, गाजर, पींस, सिम्ला में चुबले हुए आलू, टामाटर और धनिया, धनिया पाउडर, धल्दी, गरम मसाला, काली मेच, लाल मेच और नमक, इस तरह से हम ये मसाले लेकर और सबजिया लेकर आप अपनी पसंद की कोई भी सबजी ले सकते हैं, सबसे पहले हम चावल का आटा लेंगे, और गैस पर एक कड़ाई रखकर उसमें एक कप पानी डाल देंगे, एक कप पानी डाल कर उसमें हम चीली फ्लैक्स, हरा धनिया, और थोड़ा सा नमक और घी डाल देंगे, उबाल आने पर हम धीरे धीरे करके इसमें चावल का आटा डालते जाएंगे, उसे एक डो की तरह तयार कर लेंगे, इस तरह से मिलाते हुए हम चावल के आटे को इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे, जिसमें काठे ना पड़े इस तरह से हमने आटे को इस तरह से बना लिया है और अब हम इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे फिर हम गैस को बंद कर देंगे और कड़ाई को नीचे उतार लेंगे इस तरह से ये आटा कड़ाई छोड़ने लगेगा एक दम एक डो बन कर तयार हो जाएगा अब हम गैस को बंद करेंगे और इसको ठंडा होने के लिए नीचे उतार लेंगे एक पलेट लेंगे कड़ाई में से डो को इसमें डाल लेंगे जिससे ये ठंडा हो जाए इस तरह से निकाल कर इस पर थोड़ा सा ओयल यागी लगा कर इसको ढखकर रख देंगे थोड़ी देर के लिए दूसरी तरफ हम इस पर थोड़ा सा उपर से ओयल लगा देंगे और इसको एक जंगाई खटा करके ढखकर रख देंगे इस तरह से डो बन कर तयार हो गया है हमने इसे ढख कर एक तरफ रख दिया है अब हम दूसरी कडाई लेंगे उसमें एक चम्मच तेल डाल लेंगे और एक चम्मच जीरा डालेंगे थोड़ा सा हींग डाल लेंगे हिंग डाल कर इसको अच्छी तरह से रोष्ट करेंगे जब ये दोनों चीज रोष्ट हो जाएगी तो हम इसमें थोड़े से करी पत्ता डाल देंगे और एक कटा हुआ प्याज डालेंगे इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे प्याज को ज़्यादा नहीं बुनेंगे इसके बाद हम इसमें एक टमाटर डाल देंगे चोप किया हुआ और फिर कुछ कटी हुई बींच डाल देंगे और इनको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे बींच के बाद हम इसमें सिमला मिर्च डालेंगे एक सात वी सबी सबजे आप डाल सकते हैं लेकिन हम थोड़ा थोड़ा डाल कर इनको रोश्ट करते रहेंगे इसके बाद हम इसमें फूल गोभी डाल देंगे जो हमने कद्दुकस करके रखी थी और कद्दुकस की हुई गाजर डालेंगे दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ये सबी चीजें हम दो तीन चम्मच इस तरह से लेंगे आप कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं इस तरह से इनको मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से इनको मिक्स करें और रोष्ट करें इस तरह से चलाते हुए ये सबी चीजे मिक्स हो गई हैं अब हम इसमें थोड़े से बिट रूट डालेंगे जो इससे इसका कलर अच्छा आएगा दो चम्मच हमने कद्दू कस किया हुआ भी टूट डाल दिया है इनको भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें उबले हुए आलू तोड़ कर डाल देंगे हमने दो बड़े आलू लेकर इनको उबालकर तोड़कर इसमें मिक्स कर लिया है आप छोटे हों तो चार आलू ले लें आलू को उबालकर ही हमने यूज किया है अब हम इसमें जो बेसिक मसाला हमने लिया था उसको डाल लेंगे जैसे चाट मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी, नमाक मिरच और गरम मसाला, चाट मसाला ये सम्मिलाकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे इस तरह से हमने इसको मिक्स कर लिया है थोड़ी देर के लिए हम इसको ढग देंगे दूसरी तरफ हम हातों पर ओयल लगाकर आटे को इस तरह से मिक्स करेंगे इसे थोड़ा थोड़ा करम रह तब ही मिक्स कर लें इस तरह से इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे आटा का डो हमने तयार कर लिया है इसको हम इस तरह से करेंगे और हातों के ओयल लगाकर इसकी हम लोईया तयार कर लेंगे ये फरे खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं और बिना तेल के बनाए जाते हैं हेल्थ के लिए भी अच्छे होते हैं दूसरी तरफ हमने जो फिलिंग तयार की है उसको धकन को हटा कर इसको अच्छी तरह से इस तरह से सुखा लेंगे इसको अच्छी तरह से सुखा कर किसी पलेट में निकाल ले ठंडा होने के लिए रख दे इस तरह से ये हमने पलेट में निकाल लिया है और इसको ठंडा होने के लिए रख दिया है पहले हम चावल के आठे से लोईया बना कर तयार करेंगे यानि कि थोड़ा बड़ा लड्डू बना कर तयार कर लेंगे और फिर हम इस फिलिंग का भी छोटे-छोटे लड्डू बना कर तयार कर लेंगे सभी लोईयों को बना ले दोनों तरह की लोईयां बना कर तयार करेंगे चावल के आटे वाली लोई बड़ी बनाएंगे इस तरह से लड़ू से बड़े बड़े बना कर तयार कर ले उसके बाद हम फिलिंग के छोटे छोटे से लड़ू बना कर तयार करेंगे सभी लोईयों को अच्छी तरह से बना कर तयार करें सभी लोईयां हमने बना कर तयार कर ली है अब हम फिलिंग वाले छोटे छोटे लड़ू बना कर तयार करेंगे जितनी लोईया हमने तयार की है उतना ही हम इस फिलिंग के भी तयार कर लेंगे इस तरह से छोटे छोटे बना कर तयार करें जब सभी तयार हो जाएंगे तब हम इनको बनाना शुरू करेंगे ये जारखंड यूपी छतिसगड में इस डिस को बनाया जाता है ये टेडिसनल डिस है जो चावल के आटे से बनाई जाती है वैज की जंगा इसमें दाल भी भरते हैं जिनको हम दाल वाले फरे बोलते हैं ये वैज फरे हैं इस तरह से हम इनको बना कर तैयार कर लेंगे सभी दोनों तरह के लड़ू हमने बना कर तैयार कर लिये हैं इस तरह से अब हम एक छलनी लेंगे उस पर हम ओयल लगा लेंगे और दूसरी तरह हमने गैस पर पानी डाल कर एक कढ़ाई रख दी है जिसमें हमने एक डेड़ गिलास पानी डाला है इसके अच्छी तरह से ओया लगा ले और इसको एक तरह रख दे एक चावल वाली लोई लेकर उसको हाथ से या फिर बेलन से चकले पर उसको फैला ले पूड़ी की तरह हम इसको फैला लेंगे इस तरह से हाथों में वयल लगाए और इसको इस तरह से भी हम फैला सकते हैं लेकिन चकले पर अच्छी तरह से ये बेल कर तयार कर ले और आप अगर इसको बिल्कुल गोल बनाना चाहते हैं तो किसी कटोरी या किसी चीज से इसको गोल काट ले इस तरह से हमने एक चकला बेलन ले लिया है उस पर ओयल लगा लिया अब इसको हम इस तरह से फैलाएंगे अच्छी तरह से इसको पूड़ी की तरह फैला ले और फैला कर इस मिश्रन को आधे हिस्से में डाल दे यानि कि उसको भी इसके आदे इससे में फैला ले आप इसको बिल्कुल गोल बनाने के लिए काट भी सकते हैं इस तरह से इसको लंबा सा करके ऐसे एक तरफ रख दे और दूसरी तरफ का इस पर फोल्ड कर दे इस तरह से आटा थोड़ा हमारा पतला हो गया है अप टाइट आटा इसका गूते इस तरह से इसको बंद नहीं करना है इसी तरह से जो चलनी में तेल लगाया है उसमें रख देंगे एक बराबर इसको कर ले इस तरह से एक बन कर तयार हो गया है अब हम आपको दूसरा भी बना कर दिखाएंगे इस तरह से इसको चलनी में रख ले सभी फरे बना कर चलनी में इस तरह से रख ले इसको इस तरह से रखे और फिर दूसरा बनाना तयार करे हमने इसको चलनी में रख लिया है अब हम दूसरा भी इसी तरह से बना कर तयार करेंगे सभी फरे इसी तरह से बना कर तयार करें और छलनी में रख ले सब इसी तरह से बन कर तयार होंगे ऐसे फैलाएं फिर उस पर इसको दूसरे छोटे लड़ू को जो हमने मिसरन से तयार किया है इस तरह से फैला कर आदे इससे में रख दे आदा इससा इस पर फोल्ड कर दे अगर आपको मेरी एडिस पसंद आए लाइक करें सेयर करें और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें पिर इसको उपर से एक बराबर कर लें अगर आप कटोरी से काटेंगे तो यह बिलकुल गोलाई में आ जाएगा हमने इसी तरह से बना कर तयार किये हैं इस तरह से बना बना कर सभी को चलनी में रख लें जब चलनी फूलो जाए इस तरह से इसमें पाँच आए है विए फूलो गई है अब हमने जो पानी रखा था वो गरम हो चुका है उस पर हम इसे रख देंगे और उपर से इसमें हम डखकन लगा देंगे पंदरा मिनट बाद हम इसको देखेंगे भाफ से सिक कर तयार हो जाएंगे कुछ हमने इनको पहले ही आटे को गरम पानी से बनाया है इस तरह से बन कर तयार हो गए हैं अब हम उसको डखकन को हटा कर चलनी को पानी पर से हटा लेंगे और इनको किसी बरतन में निकाल कर रख लेंगे इस तरह से हम चलनी को हटा लेंगे पानी में खूब अच्चा उबालाया हुआ है अब हम दुबारा इसी चलनी में दूसरे भर कर रख देंगे और उनको भी ढग लेंगे इसी तरह से सफ़रे वन कर तैयार हो गए है हम एक काट कर आपको दिखा रहे हैं खूब अच्ची फिलिंग बरी है इसको आप हरी चटनी या मेठी चटनी के साथ सारू कर सकते हैं और इनको हम दुबारा फराई भी कर सकते हैं थरे बन कर तैयार